नमस्कार फ्रेंड्स, हरतालिका तीज 6 सितंबर 2024 दिन शुक्रवार को रहेगी। महिलाएं इस व्रत को अपने पति की लंबी आयु के लिए रखती हैं। सोलह श्रृंगार इस दिन किया जाता है। उसी में ही कई क्वेश्चन हमारे पास आए, क्या इस दिन हम बाल धो सकते हैं या बाल पहले दिन धोएं? यदि बुधवार को आपने सिर धो, सिर धोया है तो क्या शुक्रवार को दोबारा धोना ज़रूरी है? इन्हीं प्रश्नों के उत्तर इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं। फ्रेंड्स, कोई भी तीज त्यौहार जो सुहाग का त्यौहार हम करते हैं, सुहाग का व्रत रखते हैं, चाहे वो करवा चौथ का व्रत है, वट सावित्री व्रत या फिर तीज का व्रत, इन सब में सोलह श्रृंगार किया जाता है और बालों का श्रृंगार करना भी सोलह श्रृंगार में ही आता है। तो आपको इस दिन अवश्य ही सिर धोना चाहिए। हरतालिका तीज पर सिर धोकर ही आप बालों को संवारें, बालों को सजाएं और सोलह श्रृंगार करें, क्योंकि कहा जाता है वार से बड़ा त्योहार होता है और कोई भी सुहाग का व्रत जब हम करते हैं उनमें सोलह श्रृंगार का महत्व है और बालों को सजाना संवारना भी सोलह श्रृंगार में ही आता है। तो इसीलिए हरतालिका तीज वाले दिन, चाहे आपने एक दिन पहले या दो दिन पहले बाल अपने धोए हैं, तब भी आप इस दिन सुबह ही अपने बालों को अच्छे से धो लें और फिर उसके बाद कंघा करें। जब सूख जाएं उसके बाद आप बालों में सिंदूर लगाएं, क्योंकि गीले बालों में सिंदूर नहीं लगाना है आपको। जब आपके बाल अच्छे से सूख जाएं तब आप उन्हें संवार कर आप चाहे जिस जूड़ा बनाते हैं, बन बनाते हैं, चोटी बनाते हैं, वैसे बनाकर फिर आप उसमें सिंदूर लगाएं, क्योंकि हम शौच वगैरह भी जाते हैं, दैनिक क्रियाएं करते हैं, तो हम पूरी तरह से शुद्ध तभी होंगे जब हम अपने बालों को धोएंगे। तो आप हरतालिका तीज का व्रत यदि पहली बार उठा रहे हैं या पहले से ही रखते आ रहे हैं तो हरतालिका तीज वाले दिन बालों को अवश्य ही धोएं और सिर सूखने के बाद आप सोलह श्रृंगार करें, क्योंकि गीले बालों में सिंदूर नहीं लगाया जाता। और सूख जब आपके बाल अच्छे से सूख जाएं उसके बाद आप सोलह श्रृंगार करें। इस तरह से फ्रेंड्स हरतालिका तीज पर आप बाल अवश्य ही धोएं। ये ना सोचें कि हमने बुधवार को धोया है तो हम नहीं धोएंगे। शौच वगैरह जाने के बाद शुद्धि आ जाती है, तो शुद्धिकरण के लिए हमें बाल अवश्य ही धोने चाहिए। आशा है आपको ये छोटी सी जानकारी अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी है तो आप हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें, वीडियो को शेयर भी करें। कमेंट बॉक्स में जय गौरा मैया अवश्य।